मदुबनी जिले के हर लाखी थाना छेतर के उमगाओं बासो पटी मुख्य मार्ग में मंगलवार को हुए जैनगर सहर के कपड़ा व्यवसाई के कर्मी से लूट कांड को लेकर SDPO नेहा कुमारी ने घटनास्थल का निरिक्षन किया वहीं SDPO ने निरिक्षन के दौरान पीरित कर्मी से गहन पूस्ताच वपरताल की SDPO ने अस्थानिये लोगों से पूस्ताच की और लूट मामले में सलिप्त अपरादियों का पता लगाने को लेकर निरिक्षन किया अग्यात अपराधियों ने पिस्टल के बल पर दो लाख पाँच हजार रुपे लूट कर फरार हो गया। SDPO निहा कुमारी ने मामले को लेकर बताया है कि लूट कार्ण का जल्द खुलाशा कर लिया जाएगा। मदुबनी जिले के रही का थाना पुलिस ने अलग-अलग कांडों में तीन लोगों को गिरफतार किया है। अपहरन वश शराब कारुबार मामले को लेकर पुराने मामले में तीन अभियुक्तों को गिरफतार किया गया है। बतादे कि गिरफतार अभियुक्तों की पहचवान रही का थानशेतर इस्तित सतलखा गाउं का सनीचर सहनी को पूर्व के शराब मामले वजितवारपुर गाउं के भोगी चौधरी के पुतर विजय कुमार चौधरी को असी बोतल देशी नेपाली शराब के साथ तो वहीं त पूर्व जितवारपुर गाउं का पपू भंडारी ने अपनी नाबालिक पूतरी को बहला फुसला कर शादी करने के नियस से अपहरण कर लेने के मामले गाउं के ही राजन पासवान एवं अन्य चार के खिलाफ रही का थाने में प्रात्मिकी दर्श कराया था जिस मामले में अभियुक्त लगातार फरार चल रहा था इस बाबत थाना अध्यक्ष राज किशोर कुमार ने बताया कि गिरफतार तीनों अभियुक्तों को नियाई खिरासत में लेते हुए विवहार नियाले मधुबने भेज दिया गया है